नमस्कार आदाम न्यूस पाइव एम जमशेदपूर में आपका अस्तक्वान आए नज़र डामतर ने जमशेदपूर की खबत पर अगामी तरगा पूजा को लेकर जिला प्रशासिन इवन पुरिस पुरी तरह से अलट नोट वे हैं जिले के सिकते किशोर कौशल ने रविवार को इस संबद में पीसियार परिसर में टाइगर मुबाइल टैंगो और पीसियार जवानों से समबात किया तता उन्होंने अवश्यक दिशा निर्देश भी दिये उन्होंने तमाम ज़रूरे स्थालों पर बराबर गश्त एवं विदी विवस्ता को दुरूस रखने का निर्देश दिया साथ इसमें किसी तरह को ताही होने पर सकत कारवाई के चितामनी भी दी विडिया से बात करते वे उन्होंने कहा कि सभी दलों को निर्देश दिया गया है कि वे किसी एक स्थान पर ना रुके बलकि लगातार गती शील्ड रहे ताकि पूजा में आमना ग्रिकों को कोई आसो विदर ना हो साथी रैस ड्राविंग के मामले में उन्होंने कहा कि वैसे स्पोर्ट्स क्यों चिनित किया गया है जहां रैस ड्राविंग होती है और वहाँ विशेश ट्राफिक जाँच दल को लगाया जा रहा है जो राइस ड्राइविंग करने वालों पर त्वरित का ररवाई करेगा और उनके वाहन भी सीज़ किये जाएंगे जिला पुलिस ने सबसर पर आम लोगों के लिए एक अपील भी जारी की है जिसमें इस वर्ष दुर्गा पूजा को आपसी बाइचारे शान्ती और सदवाव के साथ मनाने एम शान्ती विवस्तर बनाए रखने में पुलिस के सायोग करने की अपील की गई है इसके ताहित आम नागरीकों को किसी भी समधार व्यक्ति विशेश दार में विशेश को ठेज पहुचाने वाले भ्रामक सूचना फोटो वीडियो या अपत्ती जुनक टिपपणी सोचल मीडिया साइट्स पर शेयर ना करने साथ किसी भी प्रकार की तत्याहीन अफवा पर 9508-280796 पर वाटसप या कॉल कर देने का अगरे किया गया है सोचल मीडिया पर सामप्रोदाइक साहत बिगरने से संबंदित पोस्ट कर अफवा फेलाने को दंडनी अपरात बताते हुए ऐसी अफवा फेलाने वाले व्यक्तियों के विरिद सूसंगर दाराओं के तरगत म कामना दर्शकर कटोर कानोनी कारणवाइक करने की चेतामी भी दी गई ऐसे पुलिस की ओर से समाज में शांती वाज़िदी व्यवस्ता बना रखने के लिए जम शेत पुरवासियों से सरयोग्ट या पेक्ष्णा भी की गई है यही नहीं सूचना में ऐसी बातों की सूचन देने वाले व्यक्ति की पहचान गुपतर रखे जाने की जानकारी भी दी गई पहतुर पर के लिए नहीं में और स्टमी अब एक जान कहा है जानकारी में और यह कहा गया है कि सब मुस्तहदी के साथ अपनी ड्यूटी करें खास तोर पर PCR को कहा गया है और टैंगो को भी कि वो किसी एक जगह पर static न रहें लंबे समय तक continuous moment में रहें कोई GPS सिस्टम हमारे पास लगा हुआ है उसके द्वारा continuous control room के माद्यम से इस चीज के निगरानी की जाएगी कोई अनवश्यक रूप से किसी स्थान विशेज पर लंबे समय तक खड़ा तो नहीं साथी साथ PCR में हमारे जो भी पदादिकारी जवान कारे कर रहे हैं उनको यह निर्देश दिया गया है कि वो गाड़ी के अंदर ना बैठें जब भी गाड़ी की स्टाटिक किसी एक लोकेशन पर रुपती है तो गाड़ी के अंदर ना बैठें बलकि बाहर निकल करके फुट पेटरोल करें टाइगर को भी यही कहा गया है कि वो भी बाहर निकल करके जो बाइक पेटरोल के हमारे जवान है वो कंटिनिवस बाइक से पेटरोल करें जो अशक्ता नुसार फूट पेटरोल करें साथी साथ थानों को निर्देशित किया गया है कि जो उनके छेतर के PCR हैं बाइक पेटरोल हैं और जो साधे लिबास में हम जो जवानों को लगाने जा रहे हैं उन सभी की और इसके अलावा जो भी पता दिकारी एंफोर्सेस लगेंगे तिवारों के दोरान इन सब की थानों में जॉइंड ब्रीफिंग करें और जो भी उनके हम पंडाल या मेला छेतर हैं जो बाजार हैं उनके साथ बहतर कोडिनेशन करते हुए अच्छे तरीके से शांतिपून तरीके से पूरा का पूरा आयोजन संपर्ने कराई त्राफिक के लिए बहुत डिटेल प्लानिंग है तो बहुत बड़ी संख्या में पंडाल लगते हैं आपर कुछ बहुत बड़े मीडिया के माद्यम से शेयर करेंगे कि कौन कौन से रूट डाइवर्टेट रहेंगे कहां कहां से आप बाहन ले जाना पूरी तरीके से बज़ित रहेगा जो बड़े पंडाल है उनके आसपास में कौन सी जगह पार्किंग के लिए चिल्नित की गई है तो यह सारी चीजे ह है जिसको हम लोग आपके माद्यम से साजा करेंगे नो इंट्री जो पीक डेज हैं तेवारों के उस दिन पूरी तरीके से नो इंट्री जादी रहेगी विसर्दन के दिन बीसी प्रकार से नो इंट्री की वेवस्था रहेगी जिसका समय आप लोग के माद्यम से हम लोगों सुची देरागी